दोस्तों नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है AGRI MASTI यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं BSc agriculture six semester subject farming system precision farming and sustainable agriculture का प्रीवियस ईयर का जो पेपर है उसको आपको आंसर के साथ देंगे, ठीक है। यानी आज के इस वीडियो में जो प्रीवियस ईयर का पेपर है उसको सोल्व करेंगे और मैं गारंटी करता हूं कि इसमें साठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे जिसमें से पंद्रह प्रश्न तो फंसेंगे ही फंसेंगे। अतः आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक देखिएगा। ऐसा नहीं कि जो प्रश्न शुरू में आएगा वो प्रश्न पूछा जाएगा और जो लास्ट में आएगा पूछा नहीं जाएगा। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और आप लोगों को आप लोगों के लिए जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपको पीडीएफ भी मिल जाए, इन सब जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, जो लेक्चर बना रहा हूँ, इन सभी का पीडीएफ भी मिल जाए, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों देर के बिना हम लोग वीडियो पे चलेंगे, उससे पहले आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए हैं तो, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों चलते हैं सीधे अपने प्रश्न पत्र पे, ठीक है, और बारी बारी से सभी प्रश्नों को समझते हैं। तो दोस्तों ये प्रश्न पत्र है, ये कानपुर यूनिवर्सिटी का जो जुलाई दो हज़ार बाईस में परीक्षा हुआ था उसका ये पेपर है, ठीक है। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सब्जेक्ट का नाम है farming system precision farming and sustainable agriculture, ठीक है। और दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में बता दूंगा क्योंकि इसमें दोनों में प्रश्न दिए हुए हैं, ठीक है। लेकिन मोस्टली मैं हिंदी ही बोलूँगा क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट हिंदी के ही हैं। दोस्तों सीरीज कोई यहाँ पे मैटर नहीं करता, आपको बस प्रश्न को देखना है, ठीक है। अब दोस्तों पहला प्रश्न शुरू होता है, कृषि प्रणाली खाली स्थान के उचित संयोजन और लाभप्रदता के लिए उन्हें बढ़ाने के लिए उपलब्ध साधन का प्रतिनिधित्व करती है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, यानी दोस्तों कृषि उद्यम खाली स्थान में बढ़ा जाएगा। यानी दोस्तों कृषि प्रणाली कृषि उद्यम के उचित संयोजन और लाभप्रदता के लिए उन्हें बढ़ाने के लिए उपलब्ध साधन का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। और दोस्तों अगला प्रश्न है, खाली स्थान आर्थिक फसल एवं पशु उत्पाद के रूप में सौर ऊर्जा का उपयोग करने की प्रक्रिया है। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, खेती, ठीक है। इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन बी दो नंबर प्रश्न का। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है, एक उत्पाद के स्तर में परिवर्तन होने की स्थिति में उसी दिशा में दूसरे उत्पाद के स्तर में परिवर्तन होना तो क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए, यानी दोस्तों ये होता है पूरक संबंध होता है। यानी एक उत्पाद के स्तर में परिवर्तन होने की स्थिति में उसी दिशा में दूसरे उत्पाद के स्तर में परिवर्तन हो जाता है, उसे क्या कहते हैं? पूरक संबंध कहते हैं। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न को देखते हैं, कृषि प्रणाली दृष्टिकोण किसके लिए आवश्यक है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी के लिए। और उपयुक्त सभी में क्या क्या लिखा हुआ है इसको ध्यान में रख लीजिएगा। कृषि उत्पादन की क्षमता में सुधार करना, प्रक्षेत्र और परिवार की आय बढ़ाना, प्रक्षेत्र घरेलू प्रणाली विकसित करना। अब दोस्तों पांचवा प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है, अनुपूरक संबंध में सहायक उद्यम का योगदान होता है। तो दोस्तों पांचवा प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी दोस्तों दस प्रतिशत कृषि क्षेत्र आय, ठीक है।
अनुपूरक संबंध में सहायक उद्यम का योगदान होता है तो दस परसेंट कृषि क्षेत्र आय होता है। और दोस्तों आगे देखते हैं, छठा प्रश्न है, भविष्य के उत्पादन में परिवर्तनशीलता जिसे मापा नहीं जा सकता कहलाती है। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा, यानी छठा प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी अनिश्चितता। ठीक है, अनिश्चितता को कभी नहीं नापा जा सकता कि आगे क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता। और दोस्तों आगे सातवां प्रश्न देखते हैं। दोस्तों सातवां प्रश्न है, कृषि क्षेत्र का आकार, व्यावसायिक दक्षता और किसान के संसाधन प्रभावित करते हैं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, किसको प्रभावित करता है? खेती के, खेती का प्रकार को। अब दोस्तों आगे देखते हैं, आठ नंबर प्रश्न में है सीमांत खेती एवं निर्वाह खेती है। तो दोस्तों आठवां प्रश्न का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए, यानी दोस्तों विविधीकृत खेती है। सीमांत खेती एवं निर्वाह खेती क्या है? विविधीकृत खेती है। ठीक है, डाइवर्सिफाइड फार्मिंग है। अब दोस्तों आगे देखें, नौ नंबर प्रश्न है, उत्पादन का कारक है। तो दोस्तों नौवां प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, बिकॉज भूमि, श्रम, पूंजी, ये तीनों क्या है दोस्तों? ये फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। और दोस्तों आगे बढ़ते हैं और दस नंबर जो प्रश्न है, दसवां प्रश्न में आपको देखने को मिल रहा है, फसल उत्पादन के साथ पशुपालन या डेयरी का काम करना कहलाता है। तो दोस्तों दसवां प्रश्न का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन सी। ठीक है, क्योंकि ये मिश्रित खेती कहलाता है। ठीक है, फसल उत्पादन के साथ पशुपालन, डेयरी का जो, जो भी काम किया जाता है साथ ही में उसको मिश्रित खेती कहा जाता है। ठीक है, और मिश्रित फसल, अंतः फसल, बहुफसली, ये सब अलग चीज़ें हैं। आगे देखिएगा तो आपको ग्यारह नंबर में मिलेगा आधुनिक कृषि में पारिस्थितिकी होती है, कैसी होती है दोस्तों? तो ग्यारह नंबर प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, क्योंकि भंगुर होता है। ठीक है, ये फ्रेजिल होता है, क्योंकि आधुनिक कृषि में क्या होता है, जो पारिस्थितिकी है वो काफ़ी भंगुर हो चुका है, इसको बिल्कुल, बिल्कुल ध्यान में रखना होता है, वरना थोड़ा बहुत गड़बड़ी के चलते ये पूरा का पूरा बिखर जाता है, फसल खराब हो जाता है। और आगे देखते हैं दोस्तों बारह नंबर प्रश्न है, राज कृषि का उदाहरण है। तो दोस्तों बारहवां प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, राज कृषि का उदाहरण क्या है? ये सभी है, प्रदर्शन फार्म, बीज प्रक्षेत्र, अनुसंधान फार्म। ठीक है, और आगे देखते हैं, आगे है आपका निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही नहीं है, which of the following pairs is not correct. तो इसमें आपको देखना है, तो ये आपका तेरह नंबर प्रश्न है, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी। ठीक है, और ऑप्शन डी में देखिए ये क्यों ये ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। अब यहाँ पूछा जा रहा है प्रश्न में कौन जोड़ा, कौन सा जोड़ा जो है वो सही सुमेलित नहीं है। तो पूंजीवाद खेती में क्या होता है, पूंजीवादी खेती में अधिक लाभ कमाना होता है, किसान खेती में परिवार की आवश्यकताओं को पूर्ति करना होता है, ये भी सही है। राजकीय खेती सरकार द्वारा कृषि प्रबंधित करना होता है, लेकिन जो रेंच लैंड है ये कृषि विधियाँ ये जो है ये दोनों आपस में संबंधित नहीं है, अतः ये सही सुमेलित जोड़ा नहीं है। तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी। अब दोस्तों चौदह नंबर जो प्रश्न है, चौदह नंबर प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है टॉज, खलखास एवं कम्यून संबंधित है। तो दोस्तों ये किससे संबंधित है? ऑप्शन ए से सामूहिक खेती से संबंधित है। ठीक है, और आगे देखते हैं एल ई आर का पूरा रूप लिखिए। तो दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है एल ई आर का फुल फॉर्म क्या होता है। तो एल ई आर का फुल फॉर्म होता है लैंड इक्विवेलेंट रेशियो, भूमि समतुल्य अनुपात। ठीक है, एल ई आर का फुल फॉर्म क्या होता है? Land equivalent ratio.
और दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, ये आपका पंद्रह नंबर प्रश्न क्लियर हो गया। और सोलहवां प्रश्न है, भूमि समतुल्य अनुपात का प्रयोग किसके मूल्यांकन में किया जाता है? तो दोस्तों आपका इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, अंतः फसल के मूल्यांकन के लिए किया जाता है एल ई आर यानी लैंड इक्विवेलेंट रेशियो का प्रयोग किसके लिए? अंतः फसल को मूल्यांकन करने के लिए। अब दोस्तों सत्रह नंबर जो प्रश्न है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है एग्रीकल्चर किस भाषा से लिया गया है। तो मैं जानता हूँ कि ये आपको पता है, लेकिन फिर भी आप, मैं आपको बता दूँ, ये लैटिन भाषा का शब्द है जो एग्रीकल्चर है, ठीक है, और लैटिन भाषा से ही एग्रीकल्चर शब्द का उत्पत्ति हुआ है। और दोस्तों सत्रह नंबर प्रश्न भी हो गया। और अठारहवां प्रश्न में आपसे पूछा गया है, वर्तमान में आई सी ए आर का निदेशक कौन है? हालांकि ये जो है ये बदलते रहता है, लेकिन फिलहाल में अभी भी वही है, जैसे त्रिलोचन महापात्रा जी, ठीक है। तो दोस्तों अठारह नंबर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन सी, क्योंकि जिस टाइम पेपर हुआ था उस टाइम आई सी आर के जो डायरेक्टर थे वो कौन थे? त्रिलोचन महापात्रा यानी टी महापात्रा, ठीक है। और उन्नीस नंबर प्रश्न है, उन्नीस नंबर प्रश्न में पूछा जा सकता है आपको बहुफसल सूचकांक किसने दिया? तो दोस्तों ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको पूछा जाता है कई बार, बहुफसली सूचकांक किसने दिया? तो उन्नीस नंबर जो प्रश्न इसका आपका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए यानी ठीक है डालरिम्पल, ठीक है, डालरिम्पल ने क्या दिया था? डालरिम्पल ने दिया था बहुफसल सूचकांक, ठीक है। और आगे देखते हैं बीस नंबर में जो प्रश्न है वो है निम्नलिखित में से कौन से मृदा उर्वरता को पुनर्स्थापित करता है? तो दोस्तों बीस नंबर में जो प्रश्न इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है, दलहनी फसलें, क्योंकि ये दोस्तों दलहनी फसलें क्या होती है, मृदा में जो होता है वो नाइट्रोजन को फिक्सेशन करता है, जिससे मृदा क्या होती है दोस्तों, मृदा जो होता है रिस्टोर होता है। और आगे है इक्कीस नंबर प्रश्न में है सनई गन्ना का फसल चक्र सघनता होती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और ये आंकड़ा वाला प्रश्न है, इस पर ध्यान देना आपको जरूरी हो, हो जाता है, ठीक है। तो इक्कीस नंबर जो प्रश्न है इसका आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी पचास परसेंट, ठीक है। सनई और गन्ना का फसल चक्र सघनता क्या होता है, पचास परसेंट होता है, आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। और बाईस नंबर में जो प्रश्न है ये प्रश्न है फसल सघनता का सूत्र क्या होता है, यानी दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है फार्मूला ऑफ क्रॉपिंग इंटेंसिटी, तो आपका सही उत्तर होगा इसका बाईस नंबर प्रश्न का ऑप्शन ए, ठीक है, यानी फसल सघनता बराबर कुल फसली क्षेत्र बटा शुद्ध फसली क्षेत्र गुने सौ, यानी दोस्तों वहीं इंग्लिश में देखें C I equal to total cropped area upon net cultivated area into hundred, ये होता है आपका दोस्तों किसका फार्मूला ऑफ क्रॉपिंग इंटेंसिटी। और आगे है दोस्तों तेईस नंबर प्रश्न में कौन सी फसलों को फसल चक्र सघनता में फसल के तौर पर नहीं गिना जाता। तो तेईस नंबर जो प्रश्न है आपको प्रश्न एक बार समझा दूं फिर से, यानी कौन सी फसल है जिसको फसल चक्र की सघनता में फसल के तौर पर गिनती नहीं की जाती। तो दोस्तों तेईस इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी यानी हरित खाद्य फसलें, क्योंकि दोस्तों ये क्या होता है इसको फसल चक्र में नहीं गिना जाता है अगर आप ढैंचा वगैरह लगाते हैं तो, क्योंकि इसको आप पुनः खेत में मिट्टी में जोत करके मिला देते हैं और ऐसी फसलों को फसल सघनता में गिनती नहीं की जाती। और चौबीस नंबर प्रश्न है आलू प्लस मक्का प्लस प्याज है, ठीक है, तो दोस्तों ये क्या है? चौबीस नंबर प्रश्न का आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी। ठीक है, एक वर्षीय फसलें हैं। ठीक है, एक वर्षीय फसलें क्या क्या? आलू, मक्का और प्याज हैं। और दोस्तों पच्चीस नंबर में जो प्रश्न है वो पच्चीस नंबर में जो आपका प्रश्न है ये है आच्छादित फसल का उदाहरण है। तो दोस्तों आच्छादित फसल का उदाहरण क्या है? ऑप्शन सी यानी उर्द। उर्द क्या है दोस्तों? ये होता है एग्जाम्पल ऑफ कवर क्रॉप। और आगे देखते हैं छब्बीस नंबर में जो प्रश्न है वो आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि इस प्रश्न को भी बहुत बार बार पूछा जाता है। फसलों का वार्षिक क्रम एवं स्थानिक व्यवस्था कहलाती है। तो दोस्तों ये क्या कहलाती है? फसल पद्धति यानी क्रॉपिंग पैटर्न कहलाती है। ठीक है, yearly sequence of spatial arrangement of crop is called. तो दोस्तों ये होता है आपका क्रॉपिंग पैटर्न। और आगे देखते हैं सत्ताईस नंबर प्रश्न है, फसल उत्पादन कृषि वानिकी मुर्गी पालन एवं पशुधन घटक है। तो दोस्तों ये किसका घटक है? तो ये आपका है जो ये कृषि प्रणाली के घटक हैं। ठीक है, और आगे देखते हैं, आगे है दोस्तों रेशम कीट पालन को कहते हैं। तो दोस्तों रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? इसको सेरीकल्चर कहा जाता है। ठीक है, यानी ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। आप लोग याद कर लीजिएगा और हो सके तो अपने कॉपी पे नोट कर लीजिएगा। मैं गारंटी करता हूं कि जो प्रश्न मैं आपको बता रहा हूं भले ही आपको हल्की लग रही हो, लेकिन इसी प्रश्न को आपसे पूछा जाएगा पेपर्स में, तो आप लोग बिल्कुल इग्नोर मत करिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। और हाँ दोस्तों, आप लोग मुझसे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं बिल्कुल एज ए फ्रेंड। तो बिल्कुल आप फेसबुक और इंस्टाग्राम पे जुड़ना मत भूलिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आगे देखेंगे, यहाँ तक हम लोग सेरीकल्चर तक कर लिए हैं। और उनतीस नंबर जो प्रश्न है वो है सहकारी किराएदार खेती में भूमि का स्वामित्व तो होता है। तो दोस्तों इसमें स्वामित्व किसका होता है? तो सामूहिक होता है। किसमें? यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सहकारी किराएदार खेती में जो भूमि का स्वामित्व होता है, the cooperative tenant farming ownership is land, ownership of land is, तो ये होता है दोस्तों कलेक्टिव होता है। और आगे देखिएगा, चूँकि हम लोग हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट थे तो इसलिए हम लोग का इंग्लिश उतना मजबूत नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं। आ, मैं ये भी आशा करता हूँ कि आप लोग भी हिंदी मीडियम मीडियम के ही स्टूडेंट होंगे अधिक से अधिक। और ये तीस नंबर में जो प्रश्न पूछा गया है, the main problem of dry farming is, शुष्क भूमि, सॉरी शुष्क कृषि की प्रमुख समस्या क्या है? तो दोस्तों ये जो तीस नंबर प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। ठीक है, क्योंकि आप इसका ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए में लिखा हुआ है मृदा में नमी मृदा में नमी संरक्षित करना। ये क्या होता है दोस्तों? ये मेन प्रॉब्लम होता है, क्योंकि जो शुष्क कृषि होता है उसमें जो नमी का बहुत सा नमी का ही बहुत कमी होता है। और आगे देखिएगा, भू परिष्करण का पिता कौन है? तो दोस्तों ये जो भू परिष्करण का पप्पा है वो जेथ्रो टूल है। मैं आपको बता दूं, ये इकतीस नंबर जो प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। और आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है जनरल एग्रीकल्चर का, और ये जो आपका सब्जेक्ट है farming system इसका भी। तो याद कर लीजिएगा, भू परिष्करण यानी फादर ऑफ टीलेज तो जेथ्रो टूल है, जेथ्रो टूल ही भू परिष्करण के पप्पा हैं।
और आगे देखिए, भूपरिष्करण के बाद मृदा की भौतिक दशा कहलाती है। तो दोस्तों जो बत्तीस नंबर प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी यानी टिल्थ कहलाती है। क्या कहलाती है दोस्तों? तो भूपरिष्करण के बाद मृदा की भौतिक दशा टिल्थ कहलाती है। और देखिए यहाँ पे तैंतीस नंबर प्रश्न पूछा गया है क्रॉपिंग सिस्टम से, रिले क्रॉपिंग को प्रस्तुत किया गया है। रिले क्रॉपिंग को प्रस्तुत किया गया किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है दोस्तों? तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन सी यानी शेर सिंह बेंस द्वारा, ठीक है, शेर सिंह बेंस द्वारा। और आगे देखिएगा तो टेंसियोमीटर का प्रयोग किस किसके मापने के लिए किया जाता है? तो दोस्तों टेंसियोमीटर का प्रयोग यहाँ पे आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए यानी मृदा ताप के लिए, सोइल टेम्परेचर को मापने के लिए किसका यूज़ किया जाता है? Tensiometer is used for measurement of soil temperature यानी मृदा ताप। और आगे देखिएगा एजोला है, तो दोस्तों एजोला क्या है? ये पैंतीस नंबर प्रश्न है इसमें मेरे पास, और इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, ठीक है, क्योंकि एजोला एक बायो फर्टिलाइजर है जिसे हिंदी में जैव उर्वरक कहा जा सकता है, ठीक है। और आगे है छत्तीस नंबर प्रश्न, दलहनी फसलों के बीजों का टीकाकरण किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों ये जो आपसे पूछा गया इसमें seed of legume crops is inoculate by, तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी यानी राइजोबियम के द्वारा क्या किया जाता है, इसको टीकाकरण किया जाता है, इनोकुलेटेड किया जाता है। और सैंतीस नंबर में जो प्रश्न है वो है पौधे नाइट्रोजन को किस रूप में अवशोषित करती है? तो जो सैंतीस नंबर प्रश्न है इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी ए और बी दोनों। अब ए और बी दोनों क्यों होगा, यहाँ पे एन एच फोर है और यहाँ पे एन ओ थ्री है, तो आप याद कर लीजिएगा जो पौधे हैं वो नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करती है, अवशोषित करती है, सॉरी ग्रहण करने के बाद अवशोषित करती है। तो यहाँ पे इंग्लिश में थोड़ा देखिएगा तो समझ में आएगा, plant absorb nitrogen in the form of both A and B, ठीक है, N H four and N O three. और आगे देखिएगा अड़तीस नंबर प्रश्न है, यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाया जाता है? तो दोस्तों अड़तीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए यानी एमाइड के रूप में पाया जाता है यूरिया में नाइट्रोजन, ठीक है। Nitrogen is found in urea in the in the form of amide, ठीक है, सॉरी ऑप्शन ए सही उत्तर होगा इसका। और आगे देखिए उनचालीस नंबर प्रश्न है, वह योजना किसके अनुसार किसी खेती के अलग अलग भूखंड पर फसलें उगाई जाती है कहलाती है? वह यहाँ पे देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, वह योजना जिसके अनुसार किसी खेत के अलग अलग भूखंड पर फसलें उगाई जाती है कहलाती है। तो दोस्तों ये क्या कहलाती है? ये कहलाती है आपका फसल योजना, ठीक है, क्रॉपिंग स्कीम। और आगे बढ़ते हैं और चालीस नंबर प्रश्न और इसके बाद बीस प्रश्न बचे हैं। तो वीडियो तो लंबा हो ही रहा है तो खैर बोर नहीं होना है। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही मदद करने वाला है। जब जिस टाइम परीक्षा होगा आप लोग बिल्कुल अपने पेपर को आसानी से सोल्व कर पाएंगे और इस सब्जेक्ट का या फिर जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उनका मैं ऑब्जेक्टिव आपको प्रोवाइड करा दूंगा और कुछ कुछ PDF भी आपको मिल जाएगा। तो उस PDF को लेने के लिए आप लोग telegram को ज्वाइन कर लीजिएगा।
और देखिए रील्स वगैरह देखने से तो बढ़िया यही है कि आप अपने सिलेबस को देखिए, क्योंकि रील्स तो इस परीक्षा के बाद आप देखते ही हैं, उसमें कोई नहीं मना करने जाएगा। लेकिन जब कम से कम पेपर का डेट शीट आया है तो आप लोग पेपर का तैयारी करिए। और चालीस नंबर प्रश्न क्या है, प्रश्न पे आते हैं, नील हरित शैवाल का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों नील हरित शैवाल का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो इसका हम लोग प्रयोग करते हैं, यानी ब्लू ग्रीन एल्गी का प्रयोग हम लोग करते हैं राइस कल्टीवेशन में, धान की खेती में करते हैं, ठीक है। और इकतालीस नंबर प्रश्न है, जब दो या दो से अधिक फसलों को बिना किसी पंक्ति व्यवस्था के एक साथ उगाया जाता है तो क्या कहलाता है दोस्तों? जब हम किसी दो फसल को या दो, दो या दो से अधिक फसल को बिना किसी पंक्ति व्यवस्था को उगाते हैं तो हम लोग इसे कहते हैं मिश्रित फसल, ठीक है, मिक्स्ड क्रॉपिंग कहा जाता है इसे। और आगे देखिएगा बयालीस नंबर प्रश्न है, किस प्रकार की अंतः फसल में फसलों के बीच शून्य प्रतिस्पर्धा होता है? तो दोस्तों बयालीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन यानी समानांतर फसल। यानी समानांतर फसल में क्या होता है, वो जो कंपटीशन लेवल होता है वो बिल्कुल जीरो होता है। और तैंतालीस नंबर प्रश्न है, रिले क्रॉपिंग को और किस नाम से जाना जाता है? तो तैंतालीस नंबर जो प्रश्न है इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी अतिछादी फसल, ठीक है। रिले क्रॉपिंग को और किस नाम से जाना जाता है? Relay cropping is also known as, तो ये होता है ओवरलैपिंग क्रॉपिंग, ठीक है। और आगे देखिएगा, उतेरा फसल प्रचलित है। चौवालीस नंबर जो प्रश्न है मेरे यहाँ इस वीडियो में, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, यानी उतेरा cropping is practice is in, तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन सी यानी मध्य प्रदेश में, ठीक है। मध्य प्रदेश में क्या होता है, ये जो है उतेरा फसल बहुत ज़्यादा प्रचलित है। एमपी के जो स्टूडेंट्स होंगे उनको पता होगा शायद, हम लोग तो पूर्वांचल यूपी बिहार के हैं तो इसलिए पता नहीं है, लेकिन खैर यहाँ पे आपका सिलेबस में तो पढ़ना पड़ेगा। और पैंतालीस नंबर प्रश्न है, भूमि रोटेट होती है। तो पैंतालीस नंबर जो प्रश्न है मेरे यहाँ, तो भूमि रोटेट कब होती है? तो ये होती है स्थानांतरण खेती में, ठीक है। स्थानांतरण शिफ्टिंग कल्टीवेशन में क्या होता है, लैंड इज रोटेटेड. और देखिएगा आगे, निम्नलिखित में से कौन सा बहुमंजिला फसल का उदाहरण है? तो छियालीस नंबर प्रश्न जो है इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। आप देखिए ऑप्शन डी क्यों होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं होगा, क्योंकि इसमें कोई भी जो है ऑप्शन वो सूटेबल नहीं है, ठीक है। और आगे देखिएगा, किसी विशेष खेत के लिए कुशल फसल प्रणाली निर्भर करती है। तो दोस्तों सैंतालीस नंबर जो प्रश्न है, तो सैंतालीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है। फार्म संसाधन पर, फार्म उद्यम पर और फार्म पर प्रौद्योगिकी पर निर्भर करता है। और आगे बढ़ते हैं और ये अड़तालीस नंबर प्रश्न को देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी एक पूंजी प्रधान फसल है? तो दोस्तों अड़तालीस नंबर प्रश्न को देखा जाए तो इसमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों गन्ना, केला और आलू ये सभी के सभी दोस्तों क्या है, ये जो हैं ये पूंजी प्रधान फसल हैं।
और आगे देखते हैं उनचास नंबर प्रश्न, निम्न वर्षा वाले क्षेत्र में कौन सी फसल प्रणाली अपनाई जाती है? यानी दोस्तों जहाँ पे कम वर्षा होती है वहाँ पे कौन सी फसल प्रणाली जो है वो अपनाई जाती है? तो उन जो उनचास नंबर प्रश्न है मेरे यहाँ, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, ठीक है। अब ये क्यों होता है समझिए, निम्न वर्षा वाले क्षेत्र में अगर आप मिक्स क्रॉपिंग करेंगे तो अच्छा इसका रिजल्ट होता है, क्योंकि एक न एक फसल जो होता है हो ही जाता है। मान लीजिए कोई फसल वर्षा के अभाव में नहीं हो पाता तो जो कोई और फसल अगर आपने उसमें मिक्स किया हुआ है तो वो फसल आपको आउटपुट अच्छा दे देता है। और पचास नंबर प्रश्न देखिए, और इसके बाद दस ही प्रश्न बचेंगे तो उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। और हो सके तो मैं एक बार फिर से कह दूँ, आप लोग पेन पेपर से इसको नोट कर लीजिएगा, या फिर आपको PDF वगैरह भी कुछ मिल जाएंगे तो उसके लिए आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप मेरे से फेसबुक और इंस्टाग्राम पे एज ए फ्रेंड जुड़ सकते हैं, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और पचास नंबर प्रश्न है, सघन फसल अपनाई जाती है। तो दोस्तों सघन सघन फसल अपनाई जाती है तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, यानी सीमित भूमि में। क्या होता है, सीमित भूमि जो होता है उसमें आपको सघन फसल को अपनाया जाता है ताकि कम भूमि में ज़्यादा से ज़्यादा आपका प्रोडक्शन हो सके। और आगे देखते हैं, ये जो इक्यावन नंबर प्रश्न है इसमें है कृषि फसलों और पर्यावरण के बीच संबंध का अध्ययन क्या है दोस्तों। तो जो इक्यावन नंबर प्रश्न है इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, ठीक है। और आपसे ये पूछा जा सकता है क्योंकि ये प्रश्न बहुत वी वी आई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कृषि फसलों कृषि फसलों और पर्यावरण के संबंध का जो अध्ययन होता है, study of the relation of agricultural crops and environment is called agro ecology, यानी कृषि पारिस्थितिकी। अब दोस्तों देखते हैं बावन नंबर प्रश्न, कृषि की समस्या है। जो दोस्तों कृषि की कौन कौन सी समस्याएं हैं, तो हालांकि ये तो ऑल ऑफ द एबव होगा, ठीक है, उपयुक्त सभी। अब देखिए समस्या क्या क्या हो सकता है, भूजल स्तर का ह्रास, कृषि विकास दर में गिरावट और बढ़ता हुआ पर्यावरण प्रदूषण, ये सभी के सभी क्या है दोस्तों, ये प्रॉब्लम है एग्रीकल्चर का। और टिकाऊ खेती है। अब तिरपन नंबर जो प्रश्न है ये इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी। टिकाऊ खेती क्या है, तो आप देखिए ऑप्शन डी में क्या, ऑप्शन डी में उपयुक्त सभी हैं। अब देखिए आर्थिक रूप से टिकाऊ, पर्यावरण के अनुकूल और परिवार और समुदाय के लिए अच्छी, उसी को हम लोग क्या कहेंगे, टिकाऊ खेती या sustainable agriculture कहा जाएगा। और दोस्तों इस सब्जेक्ट का नाम भी sustainable agriculture है, इसलिए इस प्रश्न को ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न पूछा जा सकता है। और आगे बढ़ेंगे तो आपको दो चौवन नंबर प्रश्न में पूछा गया है, एक प्रबंधन रणनीति जो उत्पादन निर्देशों को सटीक रूप से प्रबंधित करने के लिए विस्तृत सटीक जानकारी नियोजित करती है कहलाती है। तो इसका आपका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, क्या कहलाती है, यथार्थ कृषि, ठीक है, precision agriculture या फिर precision farming आप लोग कह सकते हैं इसको। और आगे देखते हैं पचपन नंबर प्रश्न, I F S का पूरा नाम क्या है। यानी दोस्तों पचपन नंबर जो प्रश्न है इस वीडियो में, इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए, यानी दोस्तों इंटीग्रेटेड farming system, यानी I F S समन्वित कृषि प्रणाली।
और देखते हैं फसल प्लस पेड़ है, फसल प्लस पेड़ क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिला है, सिल्वीकल्चर, सिल्वीपास्चर, हॉर्टिकल्चर और कृषि वानिकी। तो जो छप्पन नंबर प्रश्न है इसका आपका सही उत्तर जो हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ये सिल्वीकल्चर है। फसल और पेड़ क्या है दोस्तों, ये सिल्वीकल्चर में आता है। और आगे देखते हैं, ये जो सत्तावन नंबर प्रश्न है इसमें है एकीकृत कृषि प्रणाली के लाभ। तो उपयुक्त सभी जो लाभ होंगे, यहाँ पे देखिए सत्तावन नंबर, इसमें जो ऑप्शन डी होगा सही उत्तर होगा, ऑल ऑफ द अबव। अब एकीकृत कृषि से क्या क्या लाभ होता है, अधिकतम संभव रिटर्न और लाभप्रदता, पर्यावरणीय सुरक्षा और चारे के संकट को पूरा करना, ये सभी के सभी क्या है दोस्तों, प्रॉफिट है, advantage of integrated farming system. अब देखिए अट्ठावन नंबर प्रश्न, इसके बाद दो ही प्रश्न बचेंगे। मैं जानता हूँ आप लोग बोर हो रहे होंगे, लेकिन ये बोर आप, ये बोरिंग आप आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होने वाला है। अब यहाँ पे देखिए यू एस डी ए का पूरा नाम क्या है, full form of U S D A. तो अट्ठावन नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, ठीक है। और ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। और इसका फुल फॉर्म क्या होता है यूएसडीए का, United State Department of Agriculture, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट कृषि विभाग, जिसे हिंदी में कह सकते हैं आप। और उनसठ नंबर प्रश्न, उत्तर प्रदेश का कृषि मंत्री कौन है? चूँकि ये तो टाइम के साथ बदलने वाला है, लेकिन आप लोग, मैं आपको बता दूं जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूं और जिस टाइम का ये पेपर हुआ था उस टाइम तक जो यूपी के जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं वो हैं वो श्री सूर्य प्रताप शाही, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही है उत्तर होगा। और उदासीन मृदा का पीएच मान होता है। दोस्तों आई होप आपको, आप सभी को इसका उत्तर पता होगा, क्योंकि आप लोग नाइन्थ टेंथ से ही पढ़ते हैं। जो न्यूट्रल होता है, जो न्यूट्रल पीएच होता है वो सात होता है, इसलिए इसका भी सही उत्तर सात ही होगा, ठीक है। और ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी छात्रों को बहुत बहुत धन्यवाद।